परसाद, कायां कूडवे गाड, काहे नाईय, नातारवान, सच कमाईय, कायां कूडवे गाड, काहे नाईय, नातारवान, सच कमाईय, जाब साच अंदर होए साचा, ताम साचा पाईय, लिखे बाचों सुरत नाही, बोल बोल गवाईय, जित्था जाए बहीय, पला कहीय, सुरत सब्द लिखाईय, कायां कूडवे गाड, काहे नाईय, जित्था जाए बहीय, पला कहीय, सुरत सब्द लिखाईय, कायां कूडवे गाड, काहे नाईय, वाहे गुरुजी का खालसा, वाहे गुरुजी की मते, जिनन की प्रत पाल करनेत, जिनन की प्रतपाल करेनत कोट पराज हमारे खंडो अनक बिदी समझाबो जिनन की प्रतपाल करेनत कोट पराज हमारे खंडो अनक बिदी समझाबो हम अग्यान अलप मत थोरी तुम्हे आपने विरे देर खाबो दिनन की प्रतपाल करेनत संतो बार गनी मनगाले पश पशो नगनागन राथब सर्ब समय सब को प्रतपारे पश पशो नगनागन राथब सर्ब समय सब को प्रतपारे पोखत है जल में थल में पल में कल के नहीं कर्म विजा रहे दीन दयाल दयानिद दोखन देखत है परदेत नहारे दीनन की प्रतपाल करेनत परम सनमान योग जुग जुग अटल चवर शतर तक दे मालिक दया सिंद क्रिपा निद तान आद साहे मिश्री गुरू ग्रंत साहे महराजी दी पावन प्वित्र हजूरी अंदर जुड बैठे सर्वत्र माई पाई बहुत वड़ें पागावाले हो जिनाउते साथ गुरू सचे पाथशा जी ने कनेरी नदर करके इस संसारक पदार्थवदी महौल विचों सद संगदियां अमोल कडियां बक्षिश करके निवाजिया है जिते सद गुरू जी ने अमरत विल्ले दा जग्णा बक्षिश कीता है उते तंदी तंदरुस्ती ते मंदा सोना उद्दम बक्षिश करके अपने चरना कमलावे सद भाया है सद गुरू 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 रामदास महराई सचे पाच्छे जी अंदे पावन कुटर स्थान सच्छन श्री हर मंदर साहिवतों जो अमरत विल्ले सद गुरू जी ने समुच्ची मनुखता नू सेद देन वास्ते दिन दुनी दे पात्षा तान श्री गुरू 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 सेद महराई जी ने हुक्म नामा बक्षिश कीता है यह हुकम पूरी दुनिया दे लोक्तां दे कम आउन वाला है सत्गुरु गुरुगरंसे माहरादिया ने पार बक्षिश करके मनुख मत्तर प्रानिया दे पले वास्ते हर रोज इस पावन अस्थान तों हुकम बक्षिश कर देहन इस पावन कुटर मुख वाक दी विजार रल मिलके करन वास्ते गुर्दरा मंजी साहव द्वान हाल विखे सत्गुरु जी ने अपनी गोद विच्चा पनु सद बहाया है इस पावन कुटर शवद सिरी गुरु गुरंसे माहरादिय दे पावन अंग पंज सो पैंट ते शियाट ते सुपाएमान है सत्गुरु गुरु नान दे माहरादिय दे मुवार्प रसना तो वड़हन सराग अंदर शंत दे सरलेख हेट दर्ज है अज़ दे स्पावन कुटर शवद विच सत्गुरु जी तरंद रस्ते उत्ते तुर्ण वालियां लई बहुत गुजा पेद दस रहन के इस संसार दे विच ये जो तेनु कायां मिली है इतनल चार चीज़ां काम कर दिया है एक ते श्रीर कायां है जिनु अंतश करन केंदे उदे चार हिसे हन एदे विच मन वी है, मत वी है, ते बुद वी है और सुर्थ वी है चारे चीज़ां नु सत्गुरु जी कड रहे हन जे किसे जग्यासु दी, मत, मन, बुद, सुर्थ नहीं कड़ी जन दी ते श्रीर दा कीता हुआ कर्म इस संसार वे चेसे तरह रहे जाएगा जिमें कोई टेक्स वज्यों जगात विच बहुत कुछ कटे आ जन दे और जोडन वाले दे हथ पले कुछ नहीं पढ़ेगा चारे चीत्यां कडियां के में जान फिर तेनू गुरु को लौना पएगा गुरु दे हुकम नू बुज़ना पएगा और बहुत बड़े इंतजार गुरु दे दरुते हो सकदे तेनू बड़े सबरनल इंतजार करना पएए इंतजारी दा मार गए बेकरारी दा भी मार गय पर के दे उते कोई बंदा कहे मैंनो इन्ने साल हो गय कर्म कर दें तो ओ कर्म जीड़े मन मत बद सुर्ट नो कडन वास्ते सी ओ ही कर्म बंदे वास्ते मैल बन जानगे, अंकार बन जानगे ता सद्गुर्दी सारे कर्मा नो फिर पामे अज महराजी ने सिर्फ नौनवल इशारा कीता है पीर्थ मातर पर नाल के है सब कुछ कूड है जिननी देर तेरी सुरत नहीं कड़ी जान दी जिननी देर तेरी सच दे नाल तेरी कमाई सांज नहीं पैं दी जिननी देर अंदरों तेनों इस समझ नहीं हो दी कि तेरा शरीर किस ने दिता तेरे कुलों करम कौन करा रहे है इना पिछे करम बक्षिश किस दी ता जितनी दिर ओचीज नज़र नहीं हो दी अगे बिलकुल नहीं कुछ दिसेगा एक चीज ते तो डी नौलिज लिच रहेगी किसे भी बारों अख खराब हो जाए ता डॉक्टर ओदा प्री चेक अप कर देने इस वास्ते के जेते लाइट पिछे है पड़दे बिच ता ये अख ठीक हो सकती है ये अख दी पुतली बदली जा सकती है अख चेंज किती जा सकती है दौरा रोशनी आ सकती है पर जे पिच्छों ही लाइट बिलकुल खत्म हो जाए ता डॉक्टर दे वस दी गल नहीं रह दी जिड़ी पिच्छों लाइट बंद हो जाए ओगों अख बदले आ कुछ नहीं हजुर्ण ने किया है सारे कर्म सिर्फ मोरली अख हन पिदे पिच्छों तेनू समझना पेड़ा के रोशनी कितों आ रही है कर्म बक्षिश कितों हो रही है जिननी देर उस पिच्छे वाली ताकत पनो नहीं समेंदा उननी देर एक कर्म तेरे वास्ते मेल बन दे जानंगे ये सब कुछ अध्यातम दे रस्ते विचे रुकावट हो जानगे आउ सत्गुर जी गुज़ा पेद सानु समझा रहे हन एक वर अपो अपने श्रीत के सुर्तनु साद के दुमे हथ जोड ते आंतर के सादांते सुचेत हो वो प्रवकी उस्तद करो संतमीत सादान एक कगर चीत कगर चित हो के दुमे हथ जोड गुरु गरंसे महराजी नो सीसन वाके वचारन करो जी सतनाम स्री वाहे गुरु सतनाम स्री वाहे गुरु साहिब जी वड़हंस महला पहला शंत एक ओ अमकार साथ गुर परसाद राग बढ़हंस है महला पहला तन गुरु नानक दे महराज सचे पाथशाजी दी मुआरं करसना तो चारन शंत इस बानी दा स्रलेख है और अग्गे सतगु जी संके बेजमूल मंतर बख्षिश कर रहे हन एक ओ ओ अंकार सतगु परसाद होन शबती बख्षिश कर रहे हन काया कूर बगार काहे नाई अखो सतनाम स्री वाह गुरू त्यानल सुने ओ इस दुनिया वेचे जिड़ी चीज वेचे मलावट मिल दी है उन मनुख गुरियज कर दे कि मैं नालमा उदा सेवन ना करा और चीज ना खामा क्यों मलावट वाली चीज दुख दाही है मलावट वाली खादी होई चीज शरीर नो रोग पैदा करेगी शरीर नो बिमारियां ला देगी इसलिए मनुख इस गलतों पर हेज कर दे कि मैं मलावट वाली चीज ना खामा उन्हों शुद करके खारनी चौन दे पामे ओ तर्ती चौने कल्दा पानी क्यों ना हो बे उन्हों किसे आरो सिस्टम दे रही किसे फिल्टर दे रही साफ करके पीना चौन दे नीते रोग पैदा करेगा पर ख्याल विच रखे ओ कोई मलावट वाली चीज खादी जाए बद तो बद रोग लग जाएगा बद तो बद ओस रोग बेमारी नल किसे बंदे दी मौत हो जाएगी मेरे हज़ूर ने एक गल कई सजना कदे तर्म बारे भी सोच लेकर तर्म बच वी जेड़े लोग मलावट कर देने एक खान वाली चीज जाँ दी बद बंदे नो एक वार मौत दें दी है तर्म बच मलावट वी जेड़े किता होया कर्म बंदे नो बार वार जनम मरणते मजबूर कर दे इसलिए तर्म दा कर्म बिलकुल शुद होना चाहीद है तर्म बिलकुल पारदर्शी होना चाहीद है उदे विच मलावट नहीं होनी चाहिए दी हजूर ने सदे तरम दे कर्मा विच्चों मलावट कड़ी देखो इत्यान विच रखे हो गुरू गरंस है विदी बानी कल्ले सिखां वास्ते नहीं गुरू गरंस है महराई दी बानी समची दुनिया दे कम और वाली है पामे कोई जैन्नी बोद्धी असाई मसाई पारसी हिंदू मुसल्मान कोई भी हो बे गुरू गरंस है महराई दी बानी तरम तारन करन वाले लोकां वास्ते राह है इनों कोई भी पड़ेगा तो दे वास्ते रस्ता महराई दस देने और एको गल कई के मलावट नहीं होनी चाही दी मलावट नों के ये कूड चूट अज महराई ने क्या काया कूड बेगाड काहे नहीं है नौन दा की फैदा जे अंदर कूड है कपड है इते काया कूड विगाड़ दा अर्थ है तेरे काया शरीव दे अंदर जड़ी मत बुद सुर्थ हिर्दा कम कर रहा वो कूड नल पर रहा हुए और गुरू दे कूड आके चारे चिज़ां सदियां जान दियाने बिलकुल सुदियां जान गियां हां एक चीज विच भी मलावट रह गए ते सारे दा सारा कर्म बेर्थ चला जाएगा वो हमें कोई वी पंजा के लो दुद कठा कर ले वो दे विच माड़ा जया भी बैक्टीरिया जिड़े पंडे विच पाया जा रहा बैक्टिरिया रह जाए सारे दा सारा दुद बैजाएगा तरम दे कर्म करन वालिया एक पस्षे भी मलावट रह गई तेरा कर्म संसार विची बैजाएगा नरंकार तक नहीं लेके जाए इसलिए चारी चीज़ां गुरु शुद करेगा चौहां चीज़ां नू करेगा तिथा कडिया सुर्थ मत मान बुद फिर ओदे विचली ताकत भी महराइद संगे के की कोज़ है तेरी मत विच एक पस्षे केंगे तेरी मत विच दोए चीज़ां हो सक दिया ने गुरु ने उन्हों शुद करने मत विच मैल भी हो सक दिया ते ख्याल करेओ मत विच रितन जवाहर मान कवी हो सक दिया दो में चीज़ां कर गुरु गरंस है महरा ने कही हैं मुनुकदी मत विच दोए चीज़ां ने गुरु सिर्फ मेल दूर कर दे गुरु दा कम सिर्फ उनु शुद करना है गुरु दा कम साठी सुर्थ मत मन बदनु करना है और महराज दो چीज़ां समने रखनगे एक पास से कैंड़े परी है मत पापा कैंसंग दुझे पास से कैंड़े मत बिचरतन जवाहर मानक महराज निकलन के में ओ मान ते जड़ी मेल परी है उक में निकले दो एक चैज़ां दिसनिया चाही दिन मेल दिसे तां उन्हों तो सकोंगे जिननी दिर तो न्हों कपड़े विच दाग नी दिसदा उन्ही दिर तोंदा यतनी करोंगे जदों कपड़ा मेला दिसदा फिर उन्हों तोता जन्दा गुरू ने क्या सिखा गुरू तैन्हों मेल भी दखाएगा तैन्हों रतन जवाहर म परोदे वास्ते में कल भी बेंती कीती सी, कोई मिशन लेके गुरू को लोना पैगा, एमी फॉमल्टी नहीं, चलो मथा टेक जननें, दासमेट वेके वेक लेनें, इस तरह तरम नहीं कमाई जननें, परिये मत पापा के संग, फिर गुरू उन्हों तो उन्दी जोग दसन गे, ओ तो पैनावे के रंग, नाल एककल बड़ी सुचेत करके कहीं, एमे पुलेखे बेचना रहीं, के मेलडियां पंडा चोके उमर गुजार लेंगा, पर्त के तेतों केड़ा किसे ने लिखा पुछने, इस परम बेचना रहीं, के आज अग मिठा, अगला किने डिठा, खाओ पीओ मौज करो, इट डिंक एंड वी मेरी, नाट इट डिंक एंड वी मेरी, गुरु ने क्या लिखा पुछया जाने तेतों, तेरी मेल दा, तेरे पापां दा, परी एमत पापां के संग, ओ तो पैनावे के रंग, अगे केंड़े पुन्नी पापी अखन ना है, एमे केंड वास्ते नहीं करकर करना लिख लै जाहो, आप पे बीज आप पे ही खाहो, मारच जिडे शुक गोन मत रतन हन, ओ जवाहर रतन जिडे मत विच, ओके में परगट होन, ओ दे वास्ते भी गुरु ने कहा तेनूं गुरु को लोना पे, मत विच रतन जवाहर मान के, जे एक गुरु दी आके सिख्या सुने, फिर एदे विचों दो कम होन गे, मेल भी निकलेगी, ते मत विचों रतन जवाहर मान के परगट होन गे, जिमें दो चीज़ां कठियां ने, जदो सब बन ते पानी लाके कपड़ा तोमोंगे, ओ दी मेल भी निकलेगी, ते नाल बिलकुल दो चीज़ां कठियां होन दी, मेल निकल दी है, शुद ता परगट हो जान दी, मेल निकल दी है, ते बिलकुल दी चमक कपड़े दी बाहर आ जान दी, इस तरह मत विचों मेल गुरु कड़ेगा, नाल दी नाल गुरु दी सिख्या नल मेल निकलेगी, नाल दी नाल रतन ज वाहर शुब गुन परगड़ हो जाना और जे ओ चीज़ा ना कड़ियां गई या तहजूर ने किया कोई लाब नहीं होएगा सब कोई कूड है ते नाता उना दा परवान हुंद है जिड़े गुरू दे रही अपने अपनों कड़ लें दे हन नाता सो परवान सच कमाईया है उना दा नाता परवान है जो सचनू कमोंदे हन जिना दी सुर्थ मत मन बुद कड़ी गई है बिलकुल अंदरों शुद हो गए जब ती सेव तुसीं पढ़के आयो उत्थे महराज ने इशारे मतरगल कई तीर्थ नावा जेत इस पावा बिन पाने के नाहे करी ए मालक मैं तीर्थ नालमा पर नाता होया तां परवान है जे तेनू पाजावे तेनू ओ पाउंदे है तेनू ओ चंगा लगदे है जेड़ा बिलकुल शुद हो जाए जेदे अंदर सच्दी कमाई होबे कूड निकल जाए और एक गलत्यान विच रखे हो कूड नल परे होई नल नफरत नहीं करदा गुरू कूड नल पढ़े है संसार ओंदे है बस सत्गुरू इस गल्दी उडी कर देने तू अपने कूड दी महल मेरे को लाग मैं तेनू दखा दांगा जिद्धन तेनू महल दिस पे है उद्धन इमान दारी नल एडमेट कर ली के मेरे अंदर अगण ने गुरू ओसे वकत तो के रतन जवाहर पर गड़ कर दे जिन्नी देर तू मनदा नहीं गुरू तैनों दखाएगा और तैनों उस तों बाद अपनी जबान तो मनना पेड़ने हजूर ने किया कोदा नाता परवान है जिड़े सच कमों देने एक नुक्ता हो रते आनवे चैसी कई वाद निंद्या व एक गल कई है पहला किया काहे कोडव काया कोडव गार काहे नहीं है क्यों नहीं है फिर किया ठीक है नारे है पर नाता सो परवान जे सच कमाई है तीर्थां ते नौन वाले है तीर्थां दी निंद्या नहीं पर गुरू ने किया इशनान करन वाले है किसे तीर्थ वरगा त फिर तेरा नाता परवान है। पर इशनान करण वालिया एक गल याद रखियी जे गंगादे जल वरगा तेरा हिर्दा पुट्र हो गया। फिर ते नाता परवान हैं जे गंगादे जल वरगा हिर्दा पुट्र बित्र ना होया नाता बिलकína कूल है। देखो तरम जे घोड़ं कर देखी। बेम पर्म नहीं रख्या कि आओ तुसी नाके चले जाओ मैं तो अड़े पाप दूर करदांगा गुरु ग्रेंट सैम महराज ने किया पाप करें पंचां के वसरे तीर्थ नाये कहें सब उत्रे बोर कमावें होए निशंक जम पर बांद खरे का लंक कि ल्ला इशनान करनल तू जमादी फाही वेच बज जाएंगा मैं तेनू जगद सनाएं के गंगा दे जल वरगा पुटर हो किसे मुस्लमान नो ने किया तू नौज पढ़दां पंच वकत कल में इस तरह नौज अदा करने हैं एक गल्त है नहीं हजूर ने किया नौज पढ़के तर्ती ते सजदा करन वालिया तू परवान हो जाएंगा ल्ला नू पर तर्ती ते सजदा करन वालिया तर्ती वरगी निर्मानता तेरे हिर्दे विच आजए जे तेरे हिर्दे विच तर्ती वरगी दया करौंद है बौंद है ते तरती बदले विच खान वास्ते अनाज दिंदी है तेरे अंदर निर्मानता चाहिए दी तरती वरगी तेरे अंदर पानी वरगी शुता चाहिए दी फिर तेरा नाता परवान है नहीं ते नाता होया तीर था ते परवान नहीं बिलकुल हजूर ने क तेनु कौन रोक दे पर इशनान करन वालिया तीर्थ ते चिते रखी हिर देदा कपड़ दूर ना होया ते नाता बिलकुल कूड है जिदन कपड़ दूर हो गया उद्दन बिना नातियां भी तुशद हो जाएंगा उद्दन करविच बैठे तेनु तीर्थ मिल जाने संदया प्रातिशनान करा ही ज्यों पहे दादूर पाणी माही की होया जे दो वक्त नाले ने सुवेरे वी ते शमी वी तीर्थ ते नो ने तेरे नालों ते ज्यादा समाँ डड़ू रहेंदा पाणी वेच दादूर दर थे डड़ू वेची रहेंदा है इस तरह लाब होन तैनु प्राय प्राटिशनान कराही। जोपें दाद्र पानी माही। जोपें राम राम रतनाही। ते सब तर्म सब्रे कह जाही। जो वह गुर्दनाम न न न रत Boys ते आगेका कछारी वेंगे। तो उस दोश तो मुक्त नहीं होएंगा अगे उन्हा बचन बड़ा प्यारा किया जो पे राम राम रत नाही ते सब तर्म राए के जाही काया रत बो रूपर चाही जिन्हे मर्जी काया दे रूप तार्न कर पावे कोई पहरावा पैन पावे हिंदू बन, जैनी बन, बोदी बन, असाई बन तेरे तर्म दे पैने होए चिन रब नो दन चंगे लगनगे जिदन अंदरों शुद हो जाएं काया रत बो रूपर चाही ते सब तर्म राए के जाही कोहो कबीर बो काए करी जै केंदे एक क्यों करम कर दे है सब कुछ शड़के वै गुर्दे नामदा रस पी के ते अंदरों शुद हो ए तीर थ फिर ना तेया तेनू परवान हो जाणगे नहीं ते ए सब कुछ कूड होएगा तुसी एस अस्तान ते दर्शन कर रहे हो एक मैं इतिहास दा पे तोड़े समक्ष रखना जदों बिलकुल इदर ले पास्यों तान गुरुराम दा समाहराजी दे लंगरतों पर करमा विज़ पर वेश कर देओ ते जिवें तुसी उपरों पर करमा करके फिर हर मंदर सह बलवाओंगे जब बिलकुल सजेहत जाओंगे ते दुख पंजनी वेरी दे नाल एक थड़ा बनेया हुए है उत्ते सिक संक्ता प्यार नाल बैके अनंद विच पाठ भी कर दियाने किर्तन भी सुन दियाने उस थड़े दे लिखे हुए है 68 तीर्थ अस्थान थड़ा 68 तीर्थ हुण मैंनों माफ करेओ कोई ओपरली बुद्धी वाला एनों विचार करे ते शायद कैदेगा ए मनमत है 88 तीर्थान दा इत्थे की फैदा ए दुझे तर्मादी गल इत्थे क्यों पर माफ करेओ ए दे वेचला बहुत गुजा पेद है तन गुरु अर्जन दे माहराज ने बड़ी बड़ी नदर किती जेड़े लोग ठाट तीर्थान दे प्रमन दे कौम कौम के अपनी उमर गजार लें दे सी जिना लोकां कुल तन पैसा नहीं सी क्यो ठाट तीर्थान दे शनान करन दे मन वे चिछा रहनी सी मैं ते ठाट तीर्थान दे नहीं गया मैं मुकत नहीं हो मांगा मैं ते फलने तीर्थान दे नहीं जा सकया मेरा की बनेंगा इस तरह लोग पश्तावे वे सन गुरु अर्जन दे माहराज ने क्या ए ओन वाले ओ आओ तो अनू अठाट तीर्थां ते जान दी लोड ने अठाट ते अठाट तीर्थां के इस समर स्रोबर वे चिकलो गए ने आओ जिड़ा इत्ते शिनान करेगा अनू अठाट तीर्थां दा फ़ल भी मिलेगा